हेलो दोस्तों, मैं Sujeet Kumar advance Excel training centre से आपका स्वागत करता हूं हमारे ऑनलाइन लाइव क्लासेस में। अब बहुत सारे लोग बोलते हैं सर कि फिजिकल क्लासेस ही होता है, बट फिजिकल क्लासेस में कुछ प्रॉब्लम्स। सबसे पहले कि फिजिकल क्लासेस आपके office और आपके घर के आसपास होना चाहिए, वो 2-4-10 मिनट की दूरी पे होना चाहिए। अगर मान लीजिए किसी फिजिकल क्लास में 1 घंटा जाने में लग रहा है, 1 घंटा आने में लग रहा है, तो फिजिकल क्लास आपके लिए अच्छा नहीं है। देखिए Online Classes में क्या है, देखिए मैं Online Classes 2007 से दे रहा हूँ। मैं क्लेम कर सकता हूँ कि मैं इंडिया का पहला ऑनलाइन क्लास ट्रेनर हूँ जिन्होंने लाइव क्लासेस शुरू किया था गो टू मीटिंग के थ्रू। सो ये जो हम जूम के थ्रू क्लासेस लेते हैं, अभी हमारे साथ कनेक्ट हुए मिस्टर मनीष। मनीष को मैंने जूम का लिंक भेजा, उन्होंने ज्वाइन किया किस पे, जूम पे। यहाँ अब देखिए कैसे ऑनलाइन कंडक्ट होता है लाइव। मनीष जी, मेरी आवाज आ रही है आपको?
Yeah, fine.
Okay, तो सबसे पहले मैं क्लासेस के बारे में बता दूं, जो क्लासेस किस तरीके से हम देंगे। ये ऑनलाइन लाइव क्लासेस होगा जिसमें आप और मैं होंगे। मेरी क्लासेस सिर्फ 1-to-1 classes ही चलती है, मतलब कि मेरे यहाँ ऐसा नहीं है कि मैं 100-200 लोगों का ग्रुप बनाता हूँ और क्लासेस देता हूँ, जी नहीं, क्योंकि मेरा जो कंटेंट है और मेरा जो कोर्स है वो है एक्सपर्ट लेवल की क्लासेस, जिसमें मोस्टली एक होता है। इन केसेस में 2 या 3 कभी कभी आते, 3 से कभी ज्यादा मैंने क्लास ली नहीं, बट 1 होता ही है। इन केस कभी कभी 2 हो जाते हैं, कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट लोग होते हैं जिनकी इंटरव्यू वगैरह है, इनका प्रॉब्लम है, वो लेना चाहते हैं, टाइमिंग नहीं है, तो हम कभी कभी 2 लोगों से क्लास शुरू करते हैं। वो कभी कभी इन केस होता है हमेशा। तो ये ऑनलाइन लाइव इंटरैक्टिव क्लासेस होता है जिसमें आप डायरेक्ट मेरे से जो भी सवाल पूछना है पूछ सकते हैं। जैसे एक कोचिंग सेंटर में आप जाते हैं पढ़ने के लिए, हालांकि कोचिंग सेंटर जो ऑफलाइन क्लासेस होती है उससे भी बेटर ये ऑनलाइन क्लास, क्योंकि ऑफलाइन क्लासेस शायद ही कोई मिलेगा जो आपको 1-to-1 class पर देगा। ऑफलाइन क्लास में 10-15 बच्चे होंगे, ट्रेनर आएगा, आपको सामने बताएगा, समझाएगा, आपके 2-4 क्वेश्चन को सॉल्व करेगा, फिर आपको एक लैब में ले जाएगा जहां पे data वगैरह प्रोवाइड की जाएगी। मोस्ट लोग तो लैपटॉप लेके ही जाते हैं, और आपको एक टास्क दे दिया जाएगा जो आपको करना है, करके ट्रेनर को दिखाना है। आपसे नहीं हुआ तो ट्रेनर फिर से करके दिखाएगा, 1-2 क्वेश्चन सॉल्व कर। बट यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ मैं हर एक चीज आपके सामने करता हूँ, आपसे करवाता हूँ, ठीक है। यदि मुझे ऐसा लगा कि आपसे नहीं हो पा रहा है तो आपकी Computer स्क्रीन लूंगा मैं, जैसे आप मेरी स्क्रीन देख रहे हैं ऐसे मैं आपकी स्क्रीन देखूंगा और अपने सामने सारे चीजों को करवाऊंगा।
क्लासेस जो है बेसिकली तीन मॉडल में चलती है। पहला होता है वॉच, रिपीट, रिसर्च। वॉच मतलब मेरी क्लासेस को अच्छे से देखिए, कंसेप्ट को समझिए, अपने डाउट्स को क्लियर कीजिए, कुछ एक्स्ट्रा चीज है उसको बारे में जानिए। Then आता है रिपीट, जैसा मैंने किया ऐसा रिपीट कीजिए। रेफरेंस में आपको मेरी टेलीफोनिक सपोर्ट रहेगी, साथ में मेरा वीडियो रिकॉर्डिंग आपको मिलेगा। जो भी क्लास में लेता हूं हर क्लास को वीडियो रिकॉर्ड होता है, वो रिकॉर्डिंग क्लास के बाद आपको मिलती है। Then research, जैसे मैंने आपको किसी भी चीज की एग्जाम्पल 5 या 10 या 15 एग्जाम्पल दे दिए, बट उससे रिलेटेड और भी एग्जाम्पल आपको ढूंढने होंगे इंटरनेट पे, यूट्यूब पे, चैट जीपीटी पे, अलग अलग प्लेटफॉर्म पे। अगर जो चीज समझ गया ठीक है, जो नहीं समझ पाए उसको आप मुझे अगली क्लास में पूछेंगे। अब हम बात करते हैं कि हमारा टॉपिक किस लेवल का होता है। तो मैं अभी Computer स्क्रीन आपको दे रहा हूं। देखिए, सबसे पहले समझते हैं कि एडवांस Excel होता क्या है। एडवांस Excel ऐसा नहीं है कि Excel के का कोई अलग वर्जन है कि हाँ ये वर्जन एडवांस है, ये वर्जन बेसिक है, या Excel के कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि एडवांस और बेसिक में आते हैं। ऐसा कुछ नहीं है। माइक्रोसॉफ्ट ने ऐसा कहीं भी रिवील नहीं किया है ये टॉपिक बेसिक है, ये टॉपिक एडवांस है। बेसिक और एडवांस डिपेंड करता है हमारे आपकी यूज पे। अब इसको मैं दो चीजों से समझाता हूँ। सबसे पहला दो एग्जाम्पल समझाता हूँ जो मैं मोस्टली लोगों को देता हूँ। जैसे यहाँ पे 20 लिखा और यहाँ पे 30 लिखा। अब इस 20 को कॉपी किया, 30 के ऊपर पेस्ट किया, तो क्या होगा, 30 20 से रिप्लेस हो जाएगा। क्या sir?
Yeah. Yes, sir.
Right click किया and go to the paste special. In the paste special we have the options add. अब समझिए पेस्ट स्पेशल क्या करता है। नॉर्मली जब कॉपी पेस्ट करते हैं तो आपका कंट्रोल सी कंट्रोल we होता है, बट कई बार ऐसा होता है कि कॉपी करके पेस्ट स्पेशल करते हैं तो हमें चॉइस देता है कि इस जो कॉपी की गई data में से आपको क्या पेस्ट करना है। तो हमने यहाँ पे चूज कर लिया ऐड, ठीक है, हमने क्या चूज किया, ऐड चूज किया। अब इन दोनों के बीच में एडिशन होगा और रिजल्ट यहाँ पेस्ट होगा। रिजल्ट 50 देख रहे हैं, पेस्ट हो गया, तो आपका 50 जो है पेस्ट हो जाएगा, ठीक है।
एक बार बताता हूं मैं राइट क्लिक किया, पेस्ट स्पेशल, इस पे मैंने मल्टीप्लाई, और यहाँ पे ओके करते हैं तो देखिए मल्टीप्लाई 2000 हो जाएगा। लेकिन जी हाँ, मतलब आपने क्या सीखा, आपने सीखा कि कॉपी करके जब हम पेस्ट करेंगे तो पेस्ट करते समय हम राइट क्लिक करके ऑप्शंस में अगर हम मल्टीप्लाई, एडिशन, डिवाइड सेलेक्ट करते हैं तो दोनों के बीच में मैथमेटिकल कैलकुलेशन होगा और रिजल्ट पेस्ट होगा।
So 20 into 50. Mm-hmm.
Clear है?
Yeah.
अब ये हो गई बेसिक Excel, जहां आपने सीखा कि हम फीचर्स को कैसे, फीचर क्या होता है और कैसे अप्लाई किए, मतलब Excel का ऑप्शन क्या होता है और कैसे अप्लाई करेंगे और क्या रिजल्ट आएगा। ये हम बेसिक मान, कोई भी ट्रेनर जो बड़े बड़े ट्रेनिंग सेंटर्स हैं जहां पे सुंदर सुंदर लड़कियां रहती रिसेप्शन में, स्माइल देके गुड मॉर्निंग बोलती है, फीस जमा होने से पहले आपको क्लासरूम में नहीं जाने देती है, ऐसे ट्रेनिंग सेंटर पे जब जाएंगे तो वहां के ट्रेनर आपको इसी लेवल का पढ़ाएंगे, ठीक है, इसी लेवल का पढ़ाएंगे, क्योंकि उनको ये नहीं पता होता है कि office में इसका इम्प्लीमेंटेशन क्या है, क्योंकि वो office में काम ही नहीं कर रहे होते। उनका एक पहले सिलेबस होता है, बुक होता है, उसी बुक को पढ़ के वो पढ़ाते रहते, एक एक बुक 5-5 साल 10 साल चलते रहते। लेकिन जब आप किसी वर्किंग प्रोफेशनल से पढ़ेंगे तो वो आपको इंडस्ट्री बेस्ड पढ़ाएगा कि हम office में कैसे इंप्लीमेंट करेंगे। एग्जाम्पल के लिए ये जो आपको दिख रहा है ना, इसी को मैं C2 पे समझाता हूँ कि अगर मुझे इसको पढ़ाना होगा तो मैं कैसे पढ़ाऊँ। सबसे पहले मैं एक प्रॉब्लम क्रिएट करूँ, जैसे यहाँ पे 20% लिखना है तो 20% का सिंबल टाइप करो। अगर मैंने 20 लिख दिया और इसके ऊपर परसेंट का सिंबल दिया तो हो गया जाएगा 2000%, क्योंकि Excel में 1 = 100% होता है। क्या होता है? 1 = 100%।
100.
तो मुझे बाद में परसेंटेज लगाना हो तो 0.20 डालूंगा। क्या करूंगा? 0.20।
0.2.
अब इसके ऊपर परसेंट अप्लाई करूंगा तो फिर 20% आएगा। अब यही प्रॉब्लम हुआ कि मेरे कुछ कलीग थे जो मुझे data भेजते थे, वो क्या करते थे, data का हेडिंग दे दिया परसेंटेज और data नंबर में भेज दिया, कुछ इस तरह से। मैं रैंड बिटवीन का फॉर्मूला लगाता हूँ रैंडम data सेट तैयार करने। अब उन्होंने मुझे ये data भेज दिया, ठीक है।
Mm.
अब उनके हिसाब से 71%, बट Excel के हिसाब से क्या है, 71 नंबर।
Percent. 71 number. Okay.
अगर मैं 500 का 71% कैलकुलेट करना चाहूं तो अगर वो परसेंट सिंबल के साथ है तो we just multiply together.
अगर वो 71 नंबर है तो मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो रिजल्ट गलत आएगा, तो मुझे या तो इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना पड़ेगा या इसको डिवाइड बाय 100 करना पड़ेगा। तो मैं अपना फॉर्म, इसको जहां यूज करना है, मुझे इसको जहां पे यूज करना है, मेरे जिस रिपोर्ट्स में यूज करना है वहां पे मैं नहीं करना चाहता फॉर्मूला चेंज, वहां के जो फॉर्मूला है वो चेंज करना नहीं चाहता। ठीक है,
सर एक बार फिर से रिपीट करो सर, ये होता क्या है एक्चुअल 71 प्लान को आप क्या करना चाह रहे हैं, फिर से एक बार वो रिपीट करिए।
देखिए सिंपल सी बात है ना कि मुझे कुछ स्टैटिक्स मिला है, ठीक है, स्टैटिक्स में हमने बोला कि ये बताओ कि किसने कितना परसेंट, कहाँ कहाँ कितना परसेंट अचीव हुआ है, तो उन्होंने इस तरह से नंबर भेज दिया कि 71, 88, 21 और ऊपर दे दिया कि सारे परसेंट, मतलब उनके हिसाब से 71%।
हम्म, ओके।
अब इसको मैं परसेंट में कन्वर्ट करूंगा, परसेंट का सिंबल लेके, जैसे यहाँ पे 2000 हो गया था ना, ऐसे यहाँ भी 2000 हो गया, क्योंकि गलत है ना।
हम्म, हम्म,
अगर मान लीजिए इसको उठा के मैं किसी अपने डेटाबेस में ले जाऊं जहां मुझे इसका यूज करना है, तो वहां पे हम मल्टीप्लाई करेंगे तो रिजल्ट गलत होगा, वहां मुझे कैलकुलेशन चेंज करनी पड़ेगी, हम जस्ट मल्टीप्लाई नहीं कर सकते।
हम्म,
और वहां पे और भी लोगों का data मिले तो मैं कई सारे लोगों से data लेके मैं एक रिपोर्ट बनाता हूँ, ठीक है, तो बाकी लोग ठीक भेजते हैं, एक दो लोग हैं जो data गड़बड़ भेजते हैं।
हम्म, हम्म,
मुझे क्या करना, अब मुझे करना है क्या समझिए, इस data को मुझे यूज करने से पहले परसेंटेज में कन्वर्ट करना हो, और यहाँ एक बार में क्लिक करके परसेंटेज कन्वर्ट करेंगे तो गलत हो जाएगा। मुझे कुछ इस तरह का परसेंटेज चाहिए, 71% इस तरह का चाहिए।
हाँ, ओके।
इसको करने के दो तरीके हैं, एक है कि मैं डबल क्लिक करूं, परसेंट का सिंबल लगा, डबल क्लिक करूं, परसेंट का सिंबल लगा।
ओके। ओके।
अब ये data आपका 2 4 10 20 है तो कर लीजिएगा। If you data have the thousand and lakhs, तो क्या लग रहा है पॉसिबल है करना?
नहीं है।
Okay,
No possible, not possible.
Secondary क्या है? सेकेंडरी है कि दूसरा मेथड क्या है कि मैं इसको डेसिमल में कन्वर्ट करूं। कैसे? 0.71, 0.19, 0.50। आप बोलेंगे ये भी तो सेम ही है, एक एक करके डेसिमल में कन्वर्ट करना। क्या जब डेसिमल में कन्वर्ट हो जाएगा तो परसेंटेज में लगा सकते हैं आसानी से यहाँ पे ऐसे। देखिए ये भी लेंदी है, लेंदी नहीं है। इसके लिए हम सीट 1 मेथड अपनाएं। हम क्या करेंगे, किसी एक सेल पे 100 टाइप और इसको कॉपी करेंगे, पूरे data को सिलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक पेस्ट स्पेस, और यहां पे करेंगे डिवाइड। क्या करेंगे?
Divide.
Divide. अब क्या है कि 100 से हर नंबर अगर डिवाइड होगा तो क्या आएगा?
और 71 को 100 से डिवाइड करने क्या आएगा sir?
71 divided by 100।
तो 0.71 आएगा ना
हाँ।
डेसिमल में, मुझे ये तो चाहिए। अब देखिए जैसे ओके करूंगा एक ही क्लिक पे सारा हो गया।
हाँ।
अब मैं आसानी से परसेंटेज में कन्वर्ट कर सकता हूँ इसको।
हाँ।
अब आप ही कुछ खुद ये कंपेयर कीजिए कि पहला हमारा सीट 1 पे ये था, ये सेम एग्जाम्पल मैंने बताया, और सीट 2 पे हमने एक प्रॉब्लम सॉल्व करके दिखा।
हम्म। हम्म।
तो ये तरीका हो कि कहलाता है एडवांस Excel, कि जो चीज आप पढ़ते हो ना उसका रियल टाइम यूज जानना जरूरी है। हम जो 10th 12th में पढ़ते हैं circle of square, radius of square का फॉर्मूला याद कर लो, 5 नंबर का पूछेगा। क्या वाटर साइकिल याद कर लो, 5 नंबर का पूछेगा। ये चीजें यहाँ नहीं है सर, यहाँ है कि हमें इसको रियल टाइम में यूज करना है अपने office के अंदर, इसलिए हमको उस लेवल का जानना होगा कि भाई हम इस टॉपिक को कहाँ यूटिलाइज करें।
हम्म।
हमारी क्लासेस इस तरह से दी जाएगी, हर एक टॉपिक इसी तरीके से पढ़ाया जाएगा। अब यहाँ पे बात करते हैं, कुछ लोग बोलते हैं शॉर्टकट्स के बारे में कि सर शॉर्टकट्स बनाते दीजिए। देखिए शॉर्टकट्स लिस्ट तो यहाँ आप खोजेंगे, सारे शॉर्टकट लिस्ट यहाँ दिख जाएगा आपको, सर्च में जाएंगे, कंट्रोल सी कंट्रोल we, उसको शॉर्टकट थोड़ी बोलते हैं, वो तो आपको शॉर्टकट आपको माइक्रोसॉफ्ट खुद प्रोवाइड कर देगा। दिख रहा है यहाँ पे
हम्म।
शॉर्टकट होगा आपके काम का, कि जो काम घंटों का है उस काम को चुटकी में कैसे करेंगे या कुछ मिनट में कैसे करेंगे, शॉर्टकट वो होगा ना सर।
Yes sir.
अब एग्जाम्पल देते हैं आप इसका। तो नेम यहाँ पे हमने लिया पूजा मोहन, इस तरह से हम नीचे तक आए, और यहाँ पे हमने जैन फेब मार्च अप्रैल मई जून जुलाई सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर ले लिया। तो मेरे पास एक रिपोर्ट आया है मैट्रिक्स में, एक मैट्रिक्स में मेरा रिपोर्ट आया।
हम्म।
यहाँ पे हमने फॉर्मूला लगाया किसका, रैंड बिटवीन का, इसको दिया, इसको दिया, ये हमने data बना दिया। अब मेरे पास ये data बॉस ने भेजा, बॉस data मुझे किसने भेजा, अब इस data को मुझे data बना के बॉस को भेजना है। अब जैसे कि बता रहा है कि पूजा ने जनवरी में कितना क्वांटिटी सेल किया, फरवरी में कितना यूनिट सेल किया, मार्च में कितना यूनिट सेल किया, ठीक है ना।
हम्म।
अब बॉस बोल रहे हैं कि मुझे इसके साथ इसका टारगेट अचीवमेंट भी चाहिए। हमने सबके लिए पूरे साल का टारगेट 70 रखा है, हर महीने 70 क्वांटिटी सेल करनी है।
हम्म।
तो यहां मुझे बताओ कि किसने कितना परसेंट क्वांटिटी अचीव किया, कितना परसेंट अपना टारगेट अचीव किया है। मतलब इसके बगल में मुझे एक कॉलम इंसर्ट करना है, इस पे मुझे टारगेट अचीव परसेंटेज इस तरह का कुछ हेडिंग देना। फिर जो data है उसको डिवाइड कर देंगे 70 से, क्या कर देंगे,
7।
और यहाँ पे एंटर प्रेस कर
ओके।
और नीचे तक ड्रैग कर देंगे और इसके ऊपर परसेंटेज लगा देंगे। पता चल गया कि पूजा ने जनवरी में 90 सेल किया, अपने परसेंटेज का 129 सेल किया है, परसेंट सेल किया है। मोहन को 40% अचीव हुआ, कविता को 41 मतलब कि अपने टारगेट का 59% सेल हुआ है।
हम्म।
इंदर का 111% है, इसका 106% है, रवि का इतना ही परसेंट, राइट। अब प्रॉब्लम ये है कि 12 कॉल, बोलिए क्या बोल रहे हैं सर?
तो अब क्या, तो अब कैसा करें अगर तो मैं एग्जांपल B2 तो 90 डिवाइड बाय 70।
मैंने क्या किया, सिंपल सा कुछ नहीं किया, सिंपल सा एक कॉलम ऐड किया इसके बगल में, राइट। और हमने इक्वल प्रेस किया, 90 को सेलेक्ट किया और इसको डिवाइड बाय 70 कर दिया,
हम्म। हम्म।
ठीक है। एंड रिजल्ट आ गया डेसिमल में, और नीचे ड्रैग किया, सबका आ गया, इसको परसेंटेज में कन्वर्ट कर,
तो 90 डिवाइड बाय 70। हम्म।
ठीक है।
ओके।
अब प्रॉब्लम ये है कि मेरे पास 12 कॉलम, अब ये मंथली है, ये डेली भी हो सकता है, 365 कॉलम या 90 कॉलम या 50 कॉलम ही, तो टाइम ज्यादा ले रहा है, एक एक करने में टाइम ज्यादा लगेगा ना। यहाँ इंसर्ट कीजिए, कैलकुलेट कीजिए, इंसर्ट कीजिए, कैलकुलेट कीजिए, इंसर्ट कीजिए, कैलकुलेट कीजिए, परसेंटेज कन्वर्ट, परसेंटेज अप्लाई कीजिए।
हम्म।
तो इसका कोई शॉर्टकट होना चाहिए। अब देखिए, आप लोग data सॉर्टिंग तो जानते होंगे, data सॉर्ट कैसे किया जाता है। अब इसी यूज को data सॉर्ट में यूज करेंगे। हम एक नया रो ऐड करेंगे और इसके ऊपर नंबर देंगे 1 2 इस तरह से, ठीक है। और इसी नंबर को कॉपी करके हम पेस्ट कर देंगे। हम क्या करेंगे, कॉपी करके पेस्ट करेंगे। कहाँ पेस्ट करेंगे, जहां पे नंबर खत्म होगा उसके बाद, ठीक है। और इसके नीचे अपना हेडिंग दे देंगे जो हमें हेडिंग चाहिए।
हेडिंग को कॉपी पेस्ट कर दी। अब क्या करेंगे कि जो नेम वाला हेडिंग है ना, इसको छोड़ के इस पूरे को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है, और यहां शॉर्ट में आएंगे।
हम्म।
होम मेनू बार के अंदर शॉर्ट होता है, short, custom sort, जी हाँ, कस्टम शॉर्ट पे यहाँ आएंगे और किस कस्टम शॉर्ट पे हम चूज करेंगे, यहाँ ऊपर ऑप्शंस, ऑप्शंस को चूज करेंगे यहाँ लेफ्ट टू राइट, मतलब कि हम शॉर्ट टॉप टू बॉटम नहीं, लेफ्ट टू राइट कर रहे हैं।
Sort sort.
और रो नंबर 1, अभी जैसे शॉर्ट होगा तो ये दोनों 1 इकट्ठा आ जाएगा, यहाँ वाला 1 और यहाँ वाला 1।
ओके।
और सॉर्टिंग का एक रूल है कि जब भी शॉर्ट होता है तो पूरा रो या पूरा कॉलम के साथ लगता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ 1 उठ के चला जाएगा, 1 जाएगा तो पूरा का पूरा अपना रो लेके जाएगा,
हम्म।
ऐसे 2 जाएगा तो पूरा का पूरा रो लेके जाएगा, कॉलम लेके जाएगा, ठीक है।
हम्म।
एंड ओके किया तो हमने पहला प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया।
ये कर दिया।
देखा, तो 1 जनवरी यहाँ पे blank, February blank, March blank, April blank मिल गया। अब ये जो नंबर है ना इसको डिलीट कर दिया, तो हमने आधा काम कर दिया। हर रो कॉलम के बाद एक ब्लैंक कॉलम हमने इंसर्ट, ठीक है।
हम्म।
अब दूसरा,
तो कैसा इंसर्ट हुआ? थ्रू सॉर्ट में जाके इंसर्ट करेगा, सॉर्ट में जाके क्लिक करने के बाद पूरा।
जी हाँ, हमने क्या किया, देखिए हमने क्या किया कि इस तरह से data बनाया कि यहाँ पे 1 टू लेकर 12 तक लिखा और इसी की जगह पे एक बार और 1 टू 12 तक जहां पे ब्लैंक था ना वहां लिख दिया, लिख दिया ना सर।
हम्म।
और हमने क्या किया, शॉर्ट कर दिया। सो कस्टम शॉर्ट में हम ऑप्शन पे जाके लेफ्ट टू राइट लिया और यहाँ पे हमने रोल नंबर 1, मतलब ये जो 1 2 3 है रोल नंबर 1 है ना, इसके भी यहाँ पे शॉर्ट कर दिया। तो ये ब्लैंक उठ के चल, हर एक के बाद ब्लैंक उठ के चला आएगा, एक के बाद एक आएगा, दो के बाद दो आएगा, तीन के बाद तीन आएगा, तो ब्लैंक उठकर चला जाएगा। तो ये इस तरह से अरेंज हो जाएगा, ठीक है। बाद में जो नंबर्स है उसको डिलीट कर दिया मैंने यहाँ से।
हम्म।
अब यहाँ पे हम जो देंगे अपना कैलकुलेशन देंगे, कैसे करें, अब एक एक कैलकुलेशन मुश्किल होगा ना सर। तो हम data को सिलेक्ट करेंगे, हमारे पास फाइनेंस सिलेक्ट के अंदर गो टू स्पेशल होता है। इस गो टू स्पेशल में एक फीचर होता है ब्लैंक। जब ब्लैंक क्लिक करूंगा तो इस सिलेक्टेड एरिया में जहां जहां ब्लैंक सेल है ना वो सारा एक बार में सिलेक्ट हो जाएगा।
हम्म।
हो गया।
हो गया।
अब मैंने क्या किया, फॉर्मूला लगाया और डिवाइड बाय 70। लेकिन क्या है कि अगर मैं नॉर्मल एंटर मारूंगा तो सिर्फ यही एक 90 को ही करेगा। यहाँ पे कंट्रोल एंटर प्रेस करना है, कंट्रोल एन।
एंड।
हो गया। देखिए ये जो चीजें बता रहा हूं मैं आपको टॉपिक नहीं पढ़ा रहा हूं, मैं बता रहा हूं कि Excel में रियल एडवांस क्या होता है। ये सब चीजें को डिटेल में मैं शुरू से जब पढ़ाऊंगा ना तो आपको सब कुछ समझ में आएगा, ठीक है।
Okay.
तो ये होती है हमारी एडवांस Excel. अब हम बात करते हैं अपने इसके ऊपर, टॉपिक के ऊपर, जो हमारा कोर्स कंटेंट क्या क्या है। हालांकि कोर्स कंटेंट मैंने आपको व्हाट्सएप किया था, राइट, आपने देखा होगा शायद। तो मेरे पास बेसिकली दो तरह के कोर्स है, ठीक है। ये दोनों का पीडीएफ मैं आपको भेज रहा हूँ, पीडीएफ आपको नहीं भेजा हूँ, मैं पीडीएफ भेज रहा हूँ। एडवांस्ड Excel के दो कोर्स है, एक का ड्यूरेशन 4 महीने का है और दूसरे का ड्यूरेशन 2 महीने का है। बस 2 मिनट दीजिए, मैं भेज रहा हूँ। दोनों पीडीएफ मैंने आपको भेज दिया। अब इन दोनों पीडीएफ को एक बार देखते हैं ओपन करके, चलिए दिखाता हूँ। तो सबसे पहले जो कोर्स हमारा है ये है advance Excel data analysis and dashboard का। इसके अंदर में क्या क्या है समझते हैं। इसकी ड्यूरेशन आपको जो पड़ेगी वो पड़ेगी 45 घंटे के आसपास, ठीक है, 35 से 45 घंटे की, मतलब 2 महीने के आसपास ही चलेगा आपका। इसमें सबसे पहले हाँ 45 आवर्स, मैं क्लास की बात, हाँ 45 Hours, 35 to 45 hours ये ड्यूरेशन एवरेज है।
45, 45, 45. 2 months.
हो सकता है ये आपका 50 आवर्स भी हो जाए, हो सकता है 55 आवर्स भी हो जाए, वो डिपेंड करता है आपकी लर्निंग, ठीक है ना। हम टॉपिक्स लेके चलते हैं कि टॉपिक रहा है, और क्लासेस आपकी मंडे टू फ्राइडे होगी, तो महीने में आपका जो है 18 से 19 घंटे ही होगा, इसलिए मैंने आपको 2 घंटे 2 महीने के आसपास बताया है, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले मोस्ट जो फीचर जो है वो कवर करेंगे, जैसे मेनू बार होते हैं, पिक्चर लुकअप हो गए, कॉपी पेस्ट हो गया, data फिल हो गया, पिवट टेबल हो गया। Then हम बात करेंगे पिवट टेबल के डैशबोर्ड। अब पिवट टेबल के डैशबोर्ड क्या होते हैं मैं दिखाता हूँ। office में जब जाइएगा तो आपको कुछ इस तरह के डैशबोर्ड्स बनाने पड़ेंगे, दिख रहा है सर? इस तरह के जो डैशबोर्ड है आपको बनाने पड़ेंगे। ये सारे डैशबोर्ड हम बनाते हैं पिवट टेबल के, दिख रहा है?
ये पिवट टेबल के थ्रू डैशबोर्ड बने हैं। तो ये इस तरह के आपको डैशबोर्ड बताएंगे, राइट। तो ये आपका डैशबोर्ड, पिवट टेबल डैशबोर्ड आएगा। डैशबोर्ड के बाद इसमें हम 500 के आसपास फॉर्मूले देंगे जो कि फॉर्मूला Tricks के साथ हो, जिसमें लुकअप होंगे, जैसे वी लुकअप, एक्स लुकअप वगैरह, फिल्टर वगैरह होगा, मैथमेटिकल फॉर्मूला होगा, इसके बाद एडवांस फॉर्मूले होंगे, इसके बाद लॉजिकल फॉर्मूले होंगे, इफ फॉर्मूले, टेक्स्ट फॉर्मूले हो जाएंगे, डेट एंड टाइम कैलकुलेशन होगा, एडवांस फॉर्मूला एरे फॉर्मूला होगा, कॉम्प्लिकेटेड एरे फॉर्मूला होगा। इसमें हम बताएंगे फॉर्मूला सिंपलाइजेशन, जिसमें लैम्डा फॉर्मूले और डिफाइन नेम के साथ बताएंगे, लार्ज और कई सारे फॉर्मूले को एक सेल में कैसे लगाएं ये बात करेंगे। Then हम कुछ रिपोर्ट ऑटोमेट करेंगे और इसके बाद हम डायनेमिक चार्ट्स पे कवर करेंगे, पावर क्वेरी पे कवर करेंगे, data कनेक्टिविटी कवर करेंगे और हम कुछ फॉर्मूले से डैशबोर्ड भी कवर करेंगे। तो इसकी ड्यूरेशन 2 महीने के आसपास जाएगी, ठीक है। अब ये जो अभी जो नया कोर्स, ये तो इससे पुराना कोर्स है, करीब 2 साल पहले मैंने कोर्स डिजाइन किया था। अभी जो नया कोर्स जो कि मैंने जून महीने में डिजाइन किया है उसको देखते हैं। वो है हमारा analyse data in the Excel. पूरा का पूरा आपका office की रिक्वायरमेंट बेस्ड चीजें हैं यहाँ। सबसे जानिए कि हम क्या क्या सीखेंगे। हम सीखेंगे complete advance Excel, basic to advance with 500 फॉर्मूले के साथ। उसके बाद हम बात करेंगे एडवांस पिवट टेबल विथ 20 से ज्यादा डैशबोर्ड विथ पिवट टेबल। जो भी डैशबोर्ड दिखाया ना वो डैशबोर्ड। उसके बाद बात करेंगे data प्रोसेसिंग एंड क्लीनिंग। जैसे data जब हमारे पास आता हो सही तरीके से प्रोसेस नहीं होता है, रेडी टू यूज नहीं होता है, उसको कैसे यूज करेंगे। Then यहाँ पे आता है एडवांस data एनालिसिस टेक्निक, कि data में हम कैसे चूज करेंगे, कैसे कौन सा चार्ट बनाना चाहिए, कहाँ पे क्या डालना चाहिए, फिगर क्या होना चाहिए, क्या इस पे क्या देख सकते हैं, इस पे ये बात करेंगे। उसके बाद data visualisation and attractive report, इस तरह जो रिपोर्ट आपको दिखाया मैंने, इस तरह के अट्रैक्टिव रिपोर्ट बनाना आपको सिखाऊंगा। तो इसमें क्या है कि जो आपका कोर्स नंबर 1 जो था, ये जो कोर्स है ये पूरा इसके अंदर इंक्लूड, इस पार्ट में, ये पार्ट दिख रहा है, इस पार्ट में पूरा इंक्लूड। उसके बाद इसमें हम बात करेंगे एआई के बारे में कि चैट जीपीटी और एआई हम कैसे इस्तेमाल करें, को पायलट को कैसे इस्तेमाल करें। उसके अलावा Excel के अंदर हमारे पास पाइथन की Programming क्या है, पाइथन, यहां दिख रहा होगा पाइथन प्रोग्राम। तो पूरी पाइथन Programming नहीं सिखाऊंगा, लेकिन Excel में जो हम यूज कर सकते हैं वो मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। ये चीजें ठीक है। इसमें जो मेन आएगा वो आएगा ये जो आपके कोर्स 1 में नहीं है, ये पाइथन वाला, ये जो पिछला फीचर है ये भी नहीं है और नीचे का फीचर भी नहीं है। इसमें हम आपको 40 के आसपास रिपोर्ट्स बनाएंगे, कुछ मैं बनाऊंगा कुछ आपसे बनवाएंगे। जो डैशबोर्ड मैंने दिखाया, जो ऑटोमेशन मैं करूंगा वो हम इसमें ज्यादा कवर करेंगे। इसमें हमको 40 के आसपास ऑटोमेशन कवर करेंगे।
वहाँ पे
क्या बोले?
वहाँ पे डैशबोर्ड, वहाँ पास कितने डैशबोर्ड?
इसमें आपको ज्यादा नहीं होगा, इसमें 3-4 डैशबोर्ड excel में जैसे 5-6 डैशबोर्ड कवर होगा। टाइम इसलिए तो ज्यादा लग रहा है ना सर, क्योंकि एक डैशबोर्ड को बनाने में 1 घंटे के आसपास लगता है। तो इसमें जो आपका डैशबोर्ड जो होगा वो 30 आवर के आसपास तो सिर्फ डैशबोर्ड बनाने का, सिर्फ डैशबोर्ड बनाने का क्लास होगा। इसकी ड्यूरेशन जो है 50 to 60 hours, 65 hours, मतलब कि 4 महीने के आसपास चलेगा, ठीक है। और पहले वाली कोर्स जो चलेगी वो आपका 2 महीने के आसपास चलेगा। पहले वाली कोर्स की फीस आपको 10,000 होगी और दूसरे वाली कोर्स की फीस आपकी जो होगी 20,000। अब दोनों में डिफरेंस समझिए, बेनिफिट समझिए। पहले वाले कोर्स आप लेके जाएंगे तो आप excel की इंटरव्यू को अच्छे तरीके से निकाल सकते हैं, काम भी ठीक ठाक करते हैं। लेकिन जहां पे एक्सपीरियंस होल्डर का काम हो, मतलब कि आप बोलेंगे कि सर मैं 5 सालों से excel पे डैशबोर्ड ही बना रहा हूं, तो यहाँ पे आप पकड़ाने के चांसेस हैं, आप झूठ नहीं बोल पाइए, क्योंकि इसमें आपको वो इंडस्ट्री बेस उतना ज्यादा डीपली नहीं है जो 5 साल के एक्सपीरियंस को गैप पूरा कर सके। हाँ, 1-2 साल के गैप पूरा कर,
2 साल, 2 साल, 3 साल।
हाँ 1-2 साल का गैप पूरा कर लेगा, ठीक है ना। लेकिन आपको कहीं पे ऐसा रिक्वायरमेंट आ रही है जहां पे excel का डीपली यूज है, डैशबोर्ड का, data एनालिसिस का, MIS का डीपली यूज है, जहां पे पैकेज ज्यादा है, आपको पैकेज है तकरीबन जो है 8 लाख 10 लाख का पैकेज है, तो वहां पे आप कोर्स नंबर 1 के साथ जाएंगे। अगर आप काफी ज्यादा प्रैक्टिस और काफी ज्यादा एफर्ट लगाए हुए हैं तो मे भी निकाल सकते हैं। लेकिन कोर्स 1 जो है हमारा दूसरा कोर्स जो है, इस कोर्स के साथ आप आसानी से कर सकते हैं, क्योंकि इसमें वो सारे चीज अवेलेबल है जो कि एक 5 से 10 साल वाले MIS को आता है,
बिल्कुल।
समझे। एक बंदा office के अंदर में रेगुलर 4-5 रिपोर्ट ही बनाता है, यहाँ पे 30 से 40 रिपोर्ट कर रहा हूँ, समझ सकते हैं कि कितना 40 रिपोर्ट एक जैसा नहीं होगा, डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी के, डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स के, different different type of department के होंगे। आप देख सकते हैं मैं लिखा हुआ, ठीक है। तो दोनों कोर्स आपके सामने है। अब आपको जो चूज करना है वो आप बताइए कि आपको कौन सा कोर्स।